जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS के इस यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम वसु कटारा है। आज के इस सेशन में हम बात करने जा रहे हैं 14 जुलाई, आज की वो तारीख है जिस दिन Bharat moon exploration mission Chandrayaan-3 launch करने जा रहा है। इंडिया का आज का अब तक का सबसे बड़ा लॉन्च। इस मिशन की कॉस्ट 615 करोड़ रुपए है। इतने में तो आजकल मूवीज बनती हैं। हॉलीवुड में एवेंजर्स अगर आपने देखी है, एवेंजर्स एंड गेम, उसकी ये 1/3 कॉस्ट है। मूवी बनने की एक तिहाई कॉस्ट पे हम मून पहुंच जा रहे हैं। ISRO का आज तक का सबसे डिफिकल्ट मिशन, और ये मिशन chandrayaan 2 जो कि 2019 में फेल हो गया था, क्रैश हो गया था, उसके बाद हमारा एक बहुत बड़ा मौका है कि हम मून पे पहुंच सके, सक्सेसफुली लैंड कर सके और मून के साउथ पोल को एक्सप्लोर कर सके। तो सारी जानकारी chandrayaan 3 के कॉन्टेक्स्ट में, चाहे आप UPSC एस्पिरेंट हो, चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या एक बस आम इन्फॉर्म्ड सिटीजन बनना चाहते हो, सब कुछ, everything about chandrayaan 3 you will get to know in this session. इस सेशन का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए Telegram group Vasu Katara StudyIQ है, यहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम ऐप में सर्च कर लेना। इंस्टाग्राम पे आप मुझे वसु डॉट कटारा के नाम से फाइंड कर सकते हो। और UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमारे प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू के 2024 और 25 के बैचेस में अभी एडमिशन ले सकते हो Vasu live admission discount code use करके। इसके बारे में मैं आगे आपको और जानकारी दूंगा। chandrayaan 3 चाहता है सॉफ्ट लैंडिंग करना मून के ऊपर, ISRO चाहता है इसके थ्रू सॉफ्ट लैंडिंग करना। स्पेस मिशंस किस प्रकार चलते हैं? स्पेस मिशंस में एक आपका रॉकेट होता है, कैरियर होता है, और उस रॉकेट के अंदर आपको स्पेसक्राफ्ट देखने मिलती है। जैसे मैं एक वीडियो दिखाना चाह रहा हूं आपको, ये chandrayaan 2 exploration mission जब लॉन्च किया गया था उसकी वीडियो है। 2019 में ये लॉन्च हुआ था, बट जैसे ही मून की सतह तक 400 मीटर तक पहुंचने वाला था, टेक्निकली जो लैंडर था उसकी स्पीड कम होनी चाहिए थी, पर कम नहीं हुई और उस वजह से जाके क्रैश लैंड कर गया मून के सरफेस पे। तो अभी आपने इस वीडियो में क्या देखा? आपने देखा एक रॉकेट स्पेस में जा रहा है। ये जो रॉकेट है, ये जो कैरियर है, ये उस अंदर जो रॉकेट के अंदर सैटेलाइट है उसको मून पे ले जा रहा है। अच्छा, एक और सवाल आप पूछेंगे, सर हम मून पे इक्वेटर पे, मतलब बीच की रेखा के आसपास क्यों नहीं जा सकते, हमें क्यों साउथ पोल पे जाना है? उसके पीछे छुपा है साउथ पोल के अंदर जो अलग-अलग रिसोर्सेज हैं मून के, वो रिसोर्सेज अर्थ के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद हो सकते हैं, जिस बारे में मैं भी बात करूंगा। तो कोई भी स्पेस मिशन इन दो हिस्सों में बटा हुआ होता है। एक होता है रॉकेट, रॉकेट आपका कैरियर है जो कि स्पेस में सैटेलाइट को लेकर जा रहा है, और दूसरी तरफ है आपकी सैटेलाइट। यहां पर chandrayaan 3 mission के अंदर आपको ऑर्बिटर नहीं देखने मिल रहा, एक लैंडर और एक रोवर देखने मिल रहा है, जिसका मतलब क्या है कि ये मून की सरफेस है, सतह है, अगर उसी सैटेलाइट के तहत एक ऐसा हिस्सा होता जो मून के आसपास रोटेट करता रहता, मून के साथ साथ रोटेट करता रहता, मून की चांद की परिक्रमा करता रहता, तो उसे आप कहते ऑर्बिटर। chandrayaan 2 में हमने ऑर्बिटर भेजा था, उसने बहुत अच्छे से काम किया, मून के सतह पर पानी के, वाटर के कई सारे एविडेंसेस भी खोजे। तो अब इस बार हम ऑर्बिटर नहीं भेज रहे हैं, इस बार हम भेज रहे हैं रोवर। रोवर का मतलब है जो कि सतह पे रोव करेगा, जो कि मून की सतह पर चलेगा, वॉक करेगा, उसे हम कहते हैं रोवर। और उससे एक जो रोवर है उसे लैंड कराने के लिए एक लैंडर चाहिए होगा, क्योंकि मून के सरफेस तक पहुंचना है तो लैंड कराने के लिए कुछ तो चाहिए आपके, तो वो लैंडर होगा। मून के सरफेस पर इस बारी रोवर और लैंडर भेजा जा रहा है chandrayaan 3 के माध्यम से। अब आप खुद सोचिए कि जब इतना सक्सेसफुल मिशन हम करने की कोशिश कर रहे हैं, उस पर बहुत ज्यादा कॉस्ट लगनी चाहिए, बट नहीं, only 615 crore rupees will be levied. अब रॉकेट का काम तो बस इतना है कि ट्रांसपोर्ट करके स्पेसक्राफ्ट को स्पेस में ले जाना, जैसे नॉर्मल मिशंस में होता है। रॉकेट उसके बाद डिस्ट्रॉय हो जाता है, उसका काम कंप्लीट हो जाता है। रॉकेट के अंदर ही फ्यूल होता है, रॉकेट के अंदर ही ऑक्सीडाइजर होता है जो उसके प्रोपेलेंट का काम करता है। अगर इतनी ऊपर उड़ा के ले जाना है तो जैसे गाड़ी को चलाने के लिए पेट्रोल चाहिए, डीजल चाहिए, इनको भी तो कुछ ना कुछ फ्यूल चाहिए ही होगा ना। तो एक्चुअली इनको भी फ्यूल की जरूरत पड़ती है। जब इनके फ्यूल की इनको जरूरत पड़ती है, आपको देखने मिलेगा कई सॉलिड एंड लिक्विड फ्यूल्स का मिक्सचर इसमें डाला जाता है और उनको बर्न करने के लिए, जैसे आपके पास माचिस है, जब तक उसे आप चिंगारी नहीं भड़काओगे तब तक जलेगी नहीं, तो इसको भी, फ्यूल को भी जलाने के लिए आपको, because there is a mixture of liquid and solid fuel, उसको जलाने के लिए ऑक्सीडाइजर की जरूरत पड़ती है, which allows in the burning of the fuel, जिससे एनर्जी जनरेट होती है, लिफ्ट ऑफ होगा, स्पेसक्राफ्ट ऊपर लिफ्ट होती है, और एक बार ये हुआ उसके बाद रॉकेट जो है आपका स्पेस में एंटर कर पाता है अपने सैटेलाइट पेलोड के साथ। ये बात आपको समझनी है। ये वीडियो मैंने आपको chandrayaan 2 की दिखाई, इसे देखकर आशा करता हूं आपको समझ आया। तो चंद्रयान मिशन यही अचीव करना चाहता है कि मून के सरफेस पे अलग-अलग रिसोर्सेज की जानकारी, एक थ्री डी एटलस मैपिंग करना चाहता है। जैसे आपको पृथ्वी का पूरा मैप देखने मिलता है, क्योंकि हम पृथ्वी पर हैं, क्योंकि यहां पर हम बना सकते हैं, वी हैव वेरियस सैटेलाइट्स। अगर मून के लिए आप ऐसा एक पूरा एटलस, एक पूरा मैप बनाना चाहते हो थ्री डायमेंशनल नेचर का, तो आपको उसकी सरफेस पे उतरना होगा। ऐसा प्रयास तो चंद्रयान 1 के समय से चल रहा है। एक बार हम अलग-अलग चंद्रयान की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि chandrayaan 3 is the third mission. Chandrayaan 1, C one जिसको मैं कह रहा हूं चंद्रयान 1, ये लॉन्च हुआ था सन 2008 में अक्टूबर में।
मेन ऑब्जेक्टिव था कि एक थ्री डायमेंशनल एटलस बनाना था मून के जो near side and far side कहा जाता है, जो आपको दिखता है, जो आपको नहीं दिखता, उन दोनों रीजन्स का। नहीं दिखता का मतलब है which is hidden at the back of the moon. ठीक है, मून एक स्फेरिकल बॉडी है, आपको हमेशा एक फ्रंट फेस दिखता है, ठीक है ना, जब आप जमीन से देखते हो एक टू डायमेंशनल पिक्चर दिखती है, पर जब आप मून पे प्रेजेंट होगे तो आप एक थ्री डायमेंशनल पिक्चर बना पाओगे। उसके साथ साथ केमिकल टेस्टिंग, मिनरलोजिकल मैपिंग कि कौन से कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं, अरे चांदी है, सोना है, क्या क्या अवेलेबल है इसके सरफेस पे, कौन से कौन से मिनरल है, कोबाल्ट है, मैंगनीज है, फॉस्फोरस है, पोटेशियम है, क्या है पता तो चले। उसके लिए एक मिनरलोजिकल मैपिंग करना बहुत ज्यादा जरूरी है जो कि मून के सरफेस की की जाएगी, और वो भी हाई स्पेशल रेजोल्यूशन के साथ, मतलब हाई क्वालिटी रेजोल्यूशन के साथ। इसीलिए चंद्रयान 1 मिशन शुरू किया गया था। मून के आसपास इसका जो ऑर्बिटर था उसने 3400 ऑर्बिट्स मारे थे लगभग एक साल 312 दिन के समय, ये 312 दिन के करीब के समय ये एक्टिवेट रहा था, एक्टिव रहा था। मतलब एक साल इसने मून की मैपिंग करी 3400 परिक्रमा काट के ऑर्बिट्स करके। फिर उसके बाद रेडियो कांटेक्ट छूट गया और चंद्रयान 1 मिशन खत्म हो गया था। Spacecraft was lost from our sight. ये था चंद्रयान 1 के बारे में, ठीक है ना। सबसे बड़ी खासियत ये थी कि इंडिया में बनाई गई थी technology, it was indigenously developed, that is why I am calling it a major achievement. उसमें एक मून इंपैक्ट प्रोब भी डाला गया था जो स्पेसक्राफ्ट से अलग भी हुआ था, मून के साउथ पोल पर भी पहुंचा और कई सारे डिस्कवरीज हमें मिली, कई सारे हम डिटेक्शन कर पाए, जैसे एच टू ओ पानी प्रेजेंट है, इसके बारे में जानकारी, जैसे हाइड्रोक्सिल, ओ एच बेसिकली वो प्रेजेंट है, इसकी जानकारी हमें मिल पाई। मून सरफेस पे ये सब प्रेजेंट है। और नासा भी चौंक गया कि इंडिया ने इतने कम पैसे पे खुद से टेक्नोलॉजी बना के पहले तो मून पे भेजी, मून पे लैंड कराया, उसके बाद ये भी बताया कि मून के सरफेस पे कौन से कौन से रिसोर्सेज प्रेजेंट है। The world was shocked. और ये झटका हमने दूसरी बार भी दिया, दूसरी बार 2019 में दिया। पहली बार में हमें आइस मिली थी नॉर्थ पोलर रीजन, मून के उत्तरी सतह की ओर। पहली बार में हमें आइस मिली थी। हमने कहा नॉर्थ में चले गए, अब चलते हैं साउथ में। चंद्रयान 2 के तीन कंपोनेंट थे, आइए चलते हैं चंद्रयान 2 की भी एक इमेज समझते हैं। 2019 में इसे लॉन्च किया गया था। चंद्रयान 2 में तीन कंपोनेंट थे और सबसे इंपॉर्टेंट थे ये दो कंपोनेंट जो आप देख पा रहे हो। एक मैंने बताया ऑर्बिटर होता है जो मून के आसपास परिक्रमा करेगा, ऑर्बिट करेगा। दूसरा होता है लैंडर जो मून के सरफेस पर लैंड करवाएगा। उसमें से एक गाड़ी जैसा एक इक्विपमेंट निकलेगा जिसे हम कहते हैं रोवर। लैंडर का नाम था विक्रम, रोवर का नाम था प्रज्ञान। ये दोनों अनफॉर्चुनेटली डिस्ट्रॉय हो गए थे।
तो ये मून के सरफेस पर हमने तीन पार्ट्स, लैंडर, रोवर, ऑर्बिटर भेजे थे। ऑब्जेक्टिव क्या था इस बार? नॉर्थ पोल तो रिसर्च कर चुके हैं, अब चलो साउथ पोल की ओर। And it became a partial success because crash हो गया विक्रम और प्रज्ञान जो लैंडर और रोवर था। विक्रम क्रैश क्यों हुआ? मेन रीजन ये था कि जिस, जब ये 400 मीटर का डिस्टेंस रह गया था मून के सरफेस तक, इसकी स्पीड स्लो होनी चाहिए थी, पर कुछ सिस्टम एरर की वजह से ग्राउंड स्टेशन से इसका कांटेक्ट छूट गया। मतलब हमारी पृथ्वी से जो मैनेज किया जा रहा था ना, जैसे रिमोट कंट्रोल गाड़ी होती है ना, वैसे रिमोट कंट्रोल लैंडर था, and while it was connected to ISRO, उसका कनेक्शन ब्रेक हो गया, सिस्टम एरर आ गया। और बहुत तेजी से, सोचो हवाई जहाज की भी 10 गुना स्पीड से, 10 times the speed of aircraft, इतनी तेजी से आपका ये सरफेस तक आया और क्रैश हो गया। अब तेज रफ्तार गाड़ी आपने क्रैश होते देखी होगी, बहुत तेजी से, बहुत हाई वेलोसिटी, बहुत हाई स्पीड की वजह से आकर ये क्रैश हो गया और बस ऑर्बिटर ही इसका चल पाया। ऑर्बिटर से ने थोड़ा बहुत डेटा गैदर किया, बट जो हमारा सपना था मून के सरफेस पे लैंड करने का, वो सपना ही रह गया। आपको याद होगा उस टाइम पे के सिवन ISRO के अध्यक्ष थे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी उन्हें गले लगा रहे एक वीडियो में, आप सबने वो वीडियो बखूबी तौर पे देखी होगी, that he was inspiring him कि कोई बात नहीं, एक फेलियर हुआ कोई बात नहीं है, मेहनत करो, प्रयास करो, फिर से सक्सेस हासिल होगी। UPSC एस्पिरेंट्स को भी कुछ ऐसा ही सीखना चाहिए, प्रयास करते जाओ, सफलता जरूर हासिल होगी ही होगी, प्रयास जरूरी है। तो अब chandrayaan 2 का ऑर्बिटर ही फंक्शन कर रहा था, उसमें एक क्लास नाम का C L A A S, CLAAS नाम का C L A A S, मैं यहां पे लिखता हूं, यहां ज्यादा बेटर रहेगा, क्लास नाम का एक इक्विपमेंट रखा गया था। क्लास की फुल फॉर्म थी large area soft x-ray spectrometer, जो कि इमेज गैदर करना चाहता था एक्स रेज के फॉर्मेट में। You ultraviolet rays, x-ray, normal light, आप अलग-अलग तरीके से इमेज कैप्चर कर सकते हो। मून का एक्सरे स्पेक्ट्रम, जिससे एक्सरे से फायदा क्या होगा, मून का आप एक्सरे करके क्या ले लोगे, आपको पता चलेगा कौन से कौन से रिसोर्सेज अवेलेबल है। मैग्नीशियम है, सिलिकॉन है, कैल्शियम है, टाइटेनियम है, आयरन है, एल्यूमिनियम है, क्रोमियम है, मैंगनीज है, कौन से रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। अगर बहुत क्वांटिटी में अवेलेबल है और वो रिसोर्स अर्थ पे बहुत लिमिटेड क्वांटिटी में अवेलेबल है, तो मून से एक्सप्लोर करके उनको अर्थ पे लाया जा सकता है। और खास तौर पे रेयर अर्थ मिनरल्स जो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री को बहुत बड़े लेवल पे चाहिए होता, और अगर इंडिया को इसके सबूत मिल जाते, हम इसका एक्सप्लोरेशन कर पाते, तो हमारे देश के लिए लाखों करोड़ों का मुनाफा है ये।
रिमोट सेंसिंग के थ्रू, एक्सरे स्पेक्ट्रम के थ्रू, स्पेक्ट्रोमीटर के थ्रू हम इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना चाहते हैं इन मिनरल्स की। मून के ऊपर वाटर के एविडेंस तो चंद्रयान 1 ने खोज ही लिए थे, chandrayaan 2 लैंडर और रोवर के माध्यम से ये एक्सप्लोरेशन करना चाहता था, मिनरल्स का एक्सप्लोरेशन। कोई बात नहीं, सक्सेसफुल पार्शियली हुए, अब पूरा सक्सेसफुल हो जाएंगे। जो आज दो बज चुके हैं, 2:35 पे chandrayaan 3 launch होगा, by the time my session also will be done. तो ये डेमोन्स्ट्रेट करेगा लूनर लैंडिंग कैपेबिलिटी को कि मून के ऊपर क्या हम लैंड कर पाएंगे। दुनिया के तीन देश हैं, नासा, दूसरा है नासा यूएसए का है, दूसरा है रशिया का रॉसकॉस्मोस और तीसरा है चाइना। अगर इंडिया सक्सेसफुल होता है, we will be the fourth country in the club. Chandrayaan 3 India की टेक्निकल कैपेबिलिटी जो बढ़ती जा रही है स्पेस एक्सप्लोरेशन में, उसको प्रदर्शित करेगा। अब ये खुद सोचो कि अगर इस बार भी हमारे साथ कोई ऐसा हादसा होता है, वैसे कभी ना हो, तो हमारे लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक होगा। और हादसा क्यों हो सकता है, उसका एक बहुत सिंपल रीजन है कि जब आप, जब स्पेसक्राफ्ट स्पेस से जा रही है, जब वो लैंड करने की कोशिश कर रही है, its speed is 10 times the speed of a normal airplane. और खुद सोचिए चंद सेकंड्स में, चंद मिनटों में कुछ भी इंपैक्ट हो सकता है। इसलिए हम चाहते हैं सॉफ्ट लैंडिंग करवाना। हमने रोवर और लैंडर तो इस बार भी भेजा है, इस बार ऑर्बिटर नहीं भेजा। इन दोनों का, रोवर और लैंडर का हम सॉफ्ट लैंडिंग करवाना चाहते हैं। ये जो आपके रोवर और लैंडर है, इन्हें टेक्निकली कहा जाता है पेलोड, जो आप कैरी करके ले जा रहे हो। रोवर और लैंडर हमारे पेलोड हैं। चार साइंटिफिक पेलोड रखे गए हैं लैंडर के ऊपर। एक है चांद के ऊपर आने वाले जो लूनर क्वेक्स होते हैं, जैसे हमारे अर्थ पे अर्थक्वेक आते हैं, भूकंप, वहां पर चंद्रकंप आएगा। चांद के को कांप, अगर भूकंप होता है, चांद कांप जाती है, तो उसके पीछे के रीजन समझे जाएंगे। तो लूनर क्वेक्स को एक्सप्लोर करने के लिए we have sent one payload. Second one is to study the thermal properties of the lunar surface, कि चांद के ऊपर कहां पे कौन से एरिया है जो बहुत गर्म है, जहां पे डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है, कौन से एरिया है जो बिल्कुल ठंडे हैं, जैसे सोलर जो आपका एरियाज जो साउथ पोल के वहां माना जाता है सोलर रेज पहुंच नहीं पाती है ज्यादा, ज्यादातर सोलर रेज वहां तक पहुंच ही नहीं पाती हैं। तो उसके पीछे के रीजंस आइडेंटिफाई करेंगे, क्या वहां की फिजियोलॉजी है, जमीन कैसी है, वहां पे क्या रिसोर्सेस हैं, कोई क्या पानी है वहां पे, चलो गर्म इलाकों में पानी नहीं हो सकता, ठंडे इलाकों में क्या फ्रोजन आइस हो सकती है क्या, प्लाज्मा चेंजेस को देखा जाएगा। तीसरी चीज प्लाज्मा चेंजेस।
जिसके थ्रू आप अलग-अलग पेलोड के माध्यम से मून का एक्सप्लोरेशन करोगे। इसमें से चार में से एक पेलोड नासा का भी है, एक नासा का भी इक्विपमेंट हम कैरी करके ले जा रहे हैं इस बारी। केमिकल और मिनरल कॉम्पोजिशन रोवर चेक करेगा, रोवर जो गाड़ी की तरह घूमता रहेगा चांद के सरफेस पर। मैंगनीज, एल्यूमिनियम, आयरन है क्या वहां के पत्थरों में, वहां की चट्टानों में, ये बात है। लैंडिंग साइट लगभग वही है जहां पर chandrayaan 2 क्रैश किया था पिछली बार, द सेम लैंडिंग साइट, या फोटो देख सकते हैं, ये लैंडिंग साइट थी जो साउथ पोल के पास थी मून के, नियरली 70 डिग्री लैटिट्यूड के आसपास एरिया था। अगर सब कुछ सही रहा, chandrayaan 3 पहला मिशन बनेगा दुनिया का, we should be proud of this fact, to soft land near the south pole of the moon. बहुत बहुत बड़ी बात है। हार्ड लैंडिंग तो क्रैश हो गई, सॉफ्ट लैंडिंग मतलब आराम से उतरना, वहां से एक्सप्लोरेशन के लिए रोवर छोड़ना, हम ये कर पाने में सक्सेसफुल होंगे। अरे अब आप सोचोगे हम साउथ पोल के साथ इतने फिक्सेटेड क्यों हैं? क्योंकि यहां पर बहुत एक्सट्रीम कंडीशन है, बाकी मून के मुकाबले, बाकी एरियाज के मुकाबले यहां पर बहुत अलग कंडीशन है। जैसे आप खुद सोचो, अर्थ पे आर्कटिक और एंटार्क्टिका रीजन है, वहां पर कितनी बर्फ होती है, वहां पे तो पोलर बेयर पाए जाते हैं, वहां पे पेंगुइन पाई जाती है, जानवर भी अलग-अलग, प्रजाति भी अलग-अलग टाइप की है। वहां पर कैसे अलग फिजिकल कंडीशन आपको ज्योग्राफिकल कंडीशन देखने मिलती है, जियोलॉजिकल कंडीशन देखने मिलती है। ऐसे ही मून के ऊपर भी तो अलग-अलग कंडीशन होंगी उसके पोलर एरियाज में, तो वो एरिया अभी अनकैप्चर्ड है, अनएक्सप्लोर्ड है, उसको अब एक्सप्लोर करोगे। एक साइंटिस्ट ने कहा था we are going to check the unprecedented deep space discoveries of moon. Unprecedented, जो सोचा नहीं है वो भी मिलेगा, ये कहा है कुछ लोगों ने, जिन्हें लूनर पोलर वॉलेटाइल्स कहते हैं। वो केमिकल एलिमेंट्स जो मून पे पाए जाते हैं, ऐसे केमिकल एलिमेंट्स हो सकते हैं जो अर्थ तक पे नहीं मिलते, या तो सॉलिड स्टेट में, या तो मेल्टेड स्टेट में, लिक्विड की स्टेट में, या तो इवेपोरेट होकर मून पे पाए जा सकते हैं। तो इन space mission के माध्यम से आप मून को, मून के पास जो रिसोर्सेज हैं यही तो एक्सप्लोर करोगे। हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, and this is going to have a big impact, a very profound, a very big and a very strong impact on the future missions. NASA तभी तो कह रहा है कि भैया हमको भी ले लो साथ, हम भी जरा दो तीन चीजें देखाएं क्या क्या है मून के साउथ पोल में, बाकी एरियाज को तो we have captured. Do you know Russia और USSR was the first country to reach moon. आपको हमेशा से याद है नील आर्मस्ट्रॉन्ग, बज ऑल्ड्रिन, ठीक है ना, ये याद है सबको कि अमेरिका पहला देश था जो लैंड किया था। अमेरिका के पहले पाए जो एयरक्राफ्ट के पायलट्स थे, स्पेसक्राफ्ट के पायलट्स, एस्ट्रोनॉट्स थे, इंसान पहला अमेरिका से गया, पर पहली सैटेलाइट जो मून पे गई थी वो रशिया की थी। ये शायद कम लोगों को पता होगा, ये एक एडिशनल चीज जो मैं अपनी तरफ से शेयर करना चाहता था।
अच्छा, अब आप पूछोगे सर कि आज 2:35 पे लॉन्च हो रहा है तो कल तक तो पहुंच जाएगा ना सर? अरे भैया, दिल्ली से जयपुर नहीं जा रहे हो कि 6 घंटे में सफर पूरा हो जाएगा। There is a launch window, there is a particular time period. European Space Agency के हिसाब से अगर स्पेसक्राफ्ट जो हम भेज रहे हैं वो मून के पास जाना चाहती है तो हमें एक परफेक्ट टाइम के हिसाब से ही लॉन्च करना होता है जब मून अर्थ के पास हो। एपोजी, पेरीजी जैसे आपने अगर शब्द सुने हो तो, तो मून के पास जिस समय अर्थ है उसी समय लॉन्च करना चाहिए। This is the best time. आप इस समय जब लॉन्च कर रहे हो, this is actually the best time, क्योंकि पूरी प्रोसेस 42 डेज की है, जहां पे लैंडिंग चांद के ऊपर 23 अगस्त के आसपास हो जाएगी, जब हम लोग दिल थाम के बैठे होंगे। इसको लॉन्च करने के लिए जो हमारी सैटेलाइट है, क्योंकि पेलोड तो बस इतना सा रीजन होता है, GSLV, geo stationary launch vehicle mark 3, ये बहुत हैवी ड्यूटी रॉकेट है, इसको हल्के में मत लेना। GSLV has strong lift off capability और बहुत पावरफुल लॉन्च कैपेबिलिटी है इस मार्क 3 सैटेलाइट में। तो 42 डेज का पूरा प्रोसेस है। 23 अगस्त को हम मून के सरफेस पे होंगे और होंगे इस बारी, ये मेरे को पूरी उम्मीद है। लॉन्च व्हीकल 3 मार्क 3 GSLV, मैंने अभी फोटो दिखाई आपको, इससे लॉन्च कर रहे हैं। और एक बार लॉन्च सक्सेसफुल होता है तो आधी बैटल तो वहीं जीत ली हमने, बाकी आधी बैटल तभी होगी जब हम लैंड करेंगे। इसके लिए हम स्लिंग शॉट कैपेबिलिटी को यूज करेंगे। बेसिकली स्लिंग शॉट कैपेबिलिटी का मतलब है कि ये जो स्पेसक्राफ्ट जब लॉन्च किया जाएगा, ये लगभग 179 किलोमीटर तक के एल्टीट्यूड तक लॉन्च करके जाएगा, उड़ के जाएगा। उसके बाद क्योंकि मून अभी पास में है तो धीरे-धीरे अर्थ और मून दोनों ऑर्बिट कर रहे हैं। अगर ऐसे अर्थ घूम रही है तो मून भी ऐसे घूम रहा है, ठीक है ना। दूर भी होते हैं ऐसे एक दूसरे से, पास भी आते हैं एक दूसरे के। When they will be the closest it will try to land. ये रॉकेट में ऐसे सिर्फ इतना ही पोर्शन बचेगा, बाकी सब अलग हो चुका होगा। जो ये आपको मोटर्स दिख रही हैं, बूस्टेड मोटर्स दिख रही हैं, स्ट्रैप ऑन मोटर्स कहते हैं इन्हें, जो लॉन्च में हेल्प करती हैं, जो एक्स्ट्रा पावर पहुंचाती हैं, एक्स्ट्रा पावर अवेलेबल कराती हैं। After reaching close to the moon, the spacecraft will enter the moon's gravity. हमारी ग्रेविटी छोड़ चुके होंगे, मून की ग्रेविटी कैप्चर कर चुके होंगे और धीरे-धीरे मून पर लैंड करने की कोशिश की जाएगी, स्पीड कम करते करते, जो सबसे डिफिकल्ट, सबसे मुश्किल चीज होती है। तो let's hope this becomes successful this year, this time around. ये हमारे देश में टेक्नोलॉजी को और बढ़ावा देने में, आने वाली पीढ़ियों को इंस्पायर करने में, दूसरे देशों को हमारी टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेट करने में कि हम डीप space mission और मून मिशन में कितने सक्सेसफुल हो सकते हैं, ये प्रदर्शित करेगा। आशा करता हूं कि ये इंडिया के लिए बहुत बड़ा मुकाम पैदा करे, हमारे लिए सक्सेसफुल बने एंड, uh, बस इतना ही मेरे को कहना है कि let's pray with all our hearts that it become successful. Last but not the least, आप सबसे मैं एक्सपेक्ट करूंगा कमेंट बॉक्स में एक बारी जय हिंद जरूर लिखिएगा। हमारा देश एकजुट कुछ ही कम चीज़ों के लिए होता है, कुछ ही चीज़ों के लिए होता है, जिनमें से एक आपका क्रिकेट वर्ल्ड कप है, बट आज देश को फिर से एकजुट होकर ISRO के लिए चीयर करना जरूरी है। सो लेट्स राइट जय Hind in the comment box. Vasu Katara StudyIQ Telegram group है, Vasu dot Katara at the rate study I Q dot com email I D है। आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हो तो बुक्स आपको हम देंगे StudyIQ के पी टू आई बैच में, प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू बैच में बुक्स आपके घर पे भिजवाएंगे हर सब्जेक्ट की। आपको प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, मेंस की टेस्ट सीरीज हम प्रोवाइड करेंगे। आपको हम daily answer writing practice program देंगे। लाइव क्लास डेली चला करेंगी दो से ढाई घंटे के लिए। पॉलिटी से बैच शुरू हो रहा है, ये प्योर इंग्लिश बैचेस भी हैं और शुद्ध हिंदी बैचेस भी हैं। आपको सारे सब्जेक्ट कराए जाएंगे। मैं खुद इकोनॉमिक्स, करंट अफेयर्स पढ़ाऊंगा आपको, और डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस सब होगा। मतलब आंसर राइटिंग के बिना तो सिलेक्शन किसी का हो ही नहीं सकता। प्रीलिम्स की कोई तैयारी नहीं होती है, होती है तो comprehensive pre cum mains preparation होती है। और आप में से जो लकी लोग प्रीलिम्स क्लियर करेंगे उन्हें मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम भी दिया जाएगा StudyIQ के द्वारा, that is free of cost. Twenty nine thousand triple nine का ये बैच है। ट्वेंटी सेकेंड जुलाई से बाईस जुलाई से एडमिशन क्लासेस शुरू हो रहे हैं। एडमिशन तो शुरू हो चुके हैं, क्लास बाईस जुलाई से शुरू हो रहे हैं शाम छः बजे। आप आजकल में एडमिशन लेकर मैक्सिमम डिस्काउंट का फायदा लीजिएगा और एडमिशन लेते टाइम बस Vasu live admission discount code use करना, मेरी गारंटी है मैक्सिमम डिस्काउंट और मेरी पर्सनलाइज गाइडेंस जो आपके लिए बहुत जरूरी होगी वो अवेलेबल रहेगी। ऐसे ही ऑप्शनल सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं, 2025 का बैच अवेलेबल है, एनसीईआरटी बैचेस भी जिसमें सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी कराई जाती है वो भी अवेलेबल है। बस कोई भी कोर्स लो, सिर्फ वसु लाइव याद रखो। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।